नमस्कार, हॉरिजन योगा में आप सभी का स्वागत है। क्या आप अपने शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना चाहते हैं? आपके शरीर में अगर किसी भी प्रकार का रोग या व्याधि है तो उसे दूर करना चाहते हैं? तो चलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ रुद्राक्ष के जल के सेवन के लाभ। तो हम जानेंगे कि रुद्राक्ष के जल का प्रयोग कैसे करना है। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि रुद्राक्ष क्या होता है। रुद्राक्ष एक बहुत ही शक्तिशाली प्राचीन मनका है जो भगवान शिव के आंसुओं से उत्पन्न हुआ है और साथ ही रुद्राक्ष का जीवन काल सैकड़ों वर्षों का होता है यदि ठीक तरह से रख रखाव किया जाए। अब हम जानेंगे रुद्राक्ष के जल का प्रयोग कैसे करना है स्वस्थ रहने के लिए। तो यहाँ पर कुछ सामग्री है, आप ध्यान से देखें। सबसे पहले आपको पांच मुखी रुद्राक्ष के तीन मनके लेना है। मैंने तीन मनके लिए हैं, आप एक भी ले सकते हैं, पर एक मनके को अगर आप प्रयोग में लाएंगे तो आपको उतना फ़ायदा तेज़ी से नहीं हो पाएगा आपके शरीर के लिए। तो यहाँ मैंने तीन रुद्राक्ष लिए हैं। आपको क्या करना है, पांच मुखी रुद्राक्ष लेना है, तीन मनके लेना है। अब इन्हें सबसे पहले हम साफ पानी से धोएंगे और एक मनका उठाइए, इसे पानी में डालिए और पानी में डालने के बाद आपको क्या करना है, मुलायम ब्रश लेना है साफ सुथरा, और उससे आपको हल्के हल्के हाथों से पूरे मनके को रगड़ना है, एकदम हल्के हाथों से, जिससे कि आपका रुद्राक्ष का मनका बिल्कुल साफ हो जाए। ये इस प्रकार से साफ करने के बाद आप ब्रश साइड में रख दीजिए और रुद्राक्ष के मनके को अच्छे से धो लीजिए। धोने के बाद साफ नैपकिन पर रखकर इसे पोंछना है। सफाई करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप इसे रात भर पानी में गला कर रखेंगे तो कुछ भी इम्प्योरिटीज़ इस पे लगी नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से पोंछने के बाद अब आपको कांच का एक बाउल लेना है, या तो आप कांच का ग्लास ले सकते हैं, बर्तन कांच का ही होना चाहिए। इस प्रकार से यह हमने साफ पानी लिया है। इसमें मैंने आपको एक मनका साफ करके बताया है, आपको तीनों मनकों को साफ करके और ब्रश से रगड़ के पोंछ करके जल में डालना है। यह हमने रुद्राक्ष को जल में डाल दिया। तीनों मनकों को इस प्रकार से डालना रहेगा और इसे पूरी रात भर के लिए साफ सुथरी जगह पर आपको रखना है ढक कर।
और जब आप सुबह उठें तो सुबह उठकर तुरंत आपको ये जल रुद्राक्ष निकाल करके पी लेना है। जब आप मॉर्निंग में इस जल का, रुद्राक्ष के जल का सेवन करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेंगे। जैसे कि रुद्राक्ष में विटामिन सी की मात्रा बहुत अधिक होती है और विटामिन सी के अधिक होने से पानी अल्केलाइन बना देता है, जल को अल्केलाइन कर देता है। तो जब हम मॉर्निंग में अल्केलाइन वाटर पीते हैं तो हमारे शरीर के कई रोग कट जाते हैं, नष्ट होने लग जाते हैं। तो इसे निरंतर करना ज़रूरी है। एक रुद्राक्ष के मनके से भी किया जा सकता है और ज़्यादा लाभ के लिए आप तीन रुद्राक्ष के मनके लें तो सबसे अच्छा रिजल्ट मिलता है। स्वास्थ्य से संबंधित रुद्राक्ष जल के क्या-क्या लाभ हैं ये जानेंगे। सबसे पहले यदि आपको हाई बीपी या लो बीपी की समस्या होती है तो रुद्राक्ष का जल दोनों बीपी को कंट्रोल करता है, हाई बीपी को भी कंट्रोल करता है और लो बीपी को भी कंट्रोल करता है। इसके अलावा यदि आपको त्वचा से संबंधित रोग हैं या किसी प्रकार की एलर्जी है, asthma, bronchitis, cough and cold से पीड़ित हैं, बार-बार होता है, तो आप रुद्राक्ष के जल का प्रयोग करके जल सेवन जरूर करें। इसके अलावा पेट से संबंधित सभी प्रकार के विकारों को रुद्राक्ष का जल दूर करता है, जैसे acidity, hyper acidity, constipation, bloating, gastrointestinal disease, हर प्रकार की पेट की समस्या में राहत दिलाता है रुद्राक्ष का जल। इसके अलावा आप जब रुद्राक्ष के जल का सेवन निरंतर करते हैं तो आपको मानसिक तनाव दूर होते हैं, मन को शांति मिलती है और डिप्रेशन, एंजाइटी जैसी समस्याएं भी दूर होती हैं रुद्राक्ष के जल को सेवन करने से। हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को रुद्राक्ष का जल बढ़ाता है, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है, इसलिए शरीर के विकार दूर होते हैं रुद्राक्ष के जल को सेवन करने से। तो आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। अगले वीडियो में मिलते हैं। हरिओम तत्सत।